Welcome once again in POLY KNOWLEDGE YouTube channel. तो गाइज आ गए हैं हम अपने चैनल पर एक नया टॉपिक लेकर, thevenin's theorem. इसमें हम आपको पढ़ाएंगे Thevenin's theorem. What is Thevenin's theorem. Thevenin's theorem क्या है कि जो हमारे एक कॉम्प्लेक्स सर्किट होता है उसे क्या करता है, एक सिंपल सर्किट में कन्वर्ट कर देता है। सिंपल सर्किट में कन्वर्ट करके उसे क्या करता है, एक उस कोई भी कॉम्प्लेक्स सर्किट हो उसमें कितने भी सोर्स हों और कितने भी रेजिस्टेंस हो उसे क्या करेगा, एक ओनली वन सोर्स एंड एक सीरीज रेजिस्टेंस में कन्वर्ट कर देगा। तो मेरा कहने का मतलब है कितना भी बड़ा कॉम्प्लेक्स रजिस्ट सर्किट हो उसमें क्या होंगे, एक हमारा होगा क्या, एक हमारा होगा voltage source और दूसरा होगा क्या, सीरीज रेजिस्टेंस। उसके बाद एक जिसमें लोड रहेगा, जो हमारा क्या रहेगा, लोड रहेगा, एक वो रहेगा। ओके, मतलब जिस जिसमें मतलब हमें जो ज्ञात करना होगा करंट वोल्टेज या वो वाला लोड है ये। ओके, तो क्या करेगा, कितना भी बड़ा कॉम्प्लेक्स सर्किट रहेगा इसे क्या करेगा, एक voltage source में बदल देगा। क्या करेगा, कन्वर्ट कर देगा, एक voltage source में रहेगा जो कि voltage source क्या कहलाएगा, thevenin voltage VTH। और जो हमारा एक series resistance रहेगा वो क्या कहलाएगा, thevenin resistance RTH। और ये जिस लोड में हमें क्या करना है, ज्ञात करना है वोल्टेज, वो तो रहेगा ही। मतलब क्या हुआ, कितना भी कॉम्प्लेक्स सर्किट था इसे किसमें कन्वर्ट कर दिया, एक series resistance और एक सिंगल सोर्स वोल्टेज। तो इस प्रकार से कोई भी अगर हमारा रहेगा सर्किट तो उसे चेंज कर देगा। लेकिन thevenin theorem का यूज क्यों हुआ, यूज क्यों हुआ या यूज क्यों पड़ा, इसको हम बताते हैं। जब सुपरपोजिशन थ्योरम हमारा था ही तो इसको क्यों यूज किया गया है सॉल्व करने के लिए। सुपरपोजिशन थ्योरम में अभी क्या हुआ कि जैसे हम जिस लोड में, जिस लोड पर क्या करना है, करंट या वोल्टेज ज्ञात करना, अगर इस हम लोड को क्या करें, वेरिएबल लोड ले लें, क्या करेंगे, वेरिएबल मतलब हमारा ये लोड चेंज हो सकता है। जैसे अगर ये रेजिस्टेंस है तो इसे हम कभी एक बार सिक्स ओम ले सकते हैं, फिर सेवन ओम ले सकते हैं, एट ओम ले सकते हैं। कब हम क्या करेंगे, अपना रेजिस्टेंस चेंज कर करके हम इस पर क्या करेंगे, करंट ज्ञात करेंगे। तो इसके लिए सुपरपोजिशन थ्योरम क्या करना पड़ेगा, बार बार उतना ही कॉम्प्लेक्स करके हमें सॉल्व करना पड़ेगा शुरू से पूरा। तो क्या करेंगे इसके लिए हम, जैसे सुपरपोजिशन थ्योरम में क्या होता था, जितने सोर्स होते थे सब सबके द्वारा हम क्या करते थे, इस रेजिस्टेंस पे अलग अलग करंट ज्ञात करके हम ऐड कर लेते थे। इससे क्या होता था, हमारा करंट पता हो जाता था। लेकिन हम जितने बार इस रेजिस्टेंस को चेंज करेंगे उतनी बार हमें शुरू से क्या करना पड़ेगा, सारे सोर्स से एक बार करंट ज्ञात करना पड़ेगा। ऐसे बार बार करने से हमारे सर्किट कॉम्प्लेक्स हो जाती है। इसीलिए हमने क्या किया, thevenin theorem का यूज किया। thevenin theorem कहता है कि सारे मतलब जितने भी हमारे इधर के वोल्टेज सोर्स हैं उसे एक वोल्टेज सोर्स में कन्वर्ट कर दो वी टी एच, और जितने भी रेजिस्टेंस हैं इसको लोड को छोड़कर लोड को हटाओ और बाकी जितने रेजिस्टेंस हैं उसको क्या करो एक, एक रेजिस्टेंस में कन्वर्ट कर दो आर टी एच। अब कन्वर्ट कैसे करेंगे अभी हम एग्जांपल में बताते हैं। उसके बाद इस प्रकार से सर्किट बनाओ जिसे कहते हैं हमारा thevenin सर्किट। और ये thevenin सर्किट में आप लोड रेजिस्टेंस को कन्वर्ट करते जाओ, कितना भी चेंज करो, उसके बाद इसमें जो करंट आएगा वो हमारा और मतलब करंट रहेगा लोड में। ओके, तो हम क्या करते हैं thevenin theorem का इस्तेमाल कैसे करते हैं ये आप तो जान ही गए होंगे। अब हम इसका क्या करते हैं एक एग्जाम्पल आपको बताने का प्रयास करते हैं। तो एग्जाम्पल हमारा रहेगा यहाँ पर, बहुत ज़्यादा कॉम्प्लेक्स नहीं रहेगा, इसके लिए हम थोड़ा सा छोटा सा ही बनाएंगे। ये हमारा हो गया क्या, ये हमारा रेजिस्टेंस है, ये हमारा क्या है रेजिस्टेंस है, और यहाँ पर लगा हुआ है क्या एक हमारा वोल्टेज सोर्स। ये हमारा क्या होता है thevenin theorem जो होता है एसी, मतलब एसी करंट के लिए नहीं यूज कर सकते हैं। ओके, thevenin theorem हमारा एसी करंट के लिए नहीं यूज किया जा सकता, इसीलिए हम यहाँ पर देखिए डीसी वोल्टेज लगा दिए हैं। ये हमारा क्या है डीसी वोल्टेज सोर्स का सिंबल है, एसी वोल्टेज सोर्स का सिंबल इस प्रकार से रहता है। ओके, और ये डीसी वोल्टेज सोर्स का सिंबल है। तो ये हमारा क्या है यहाँ पर दस ओम है, ये क्या है दस ओम रेजिस्टेंस है, ये बीस ओम का रेजिस्टेंस है, ये चालीस ओम का रेजिस्टेंस है। तो हमें फाइंड क्या करना है चालीस ओम के रेजिस्टेंस में करंट क्या फाइंड करना है, चालीस ओम के रेजिस्टेंस में करंट फाइंड करना है। और ये वोल्टेज सोर्स दस वोल्ट का है और ये बीस वोल्ट का। ओके, तो हमें क्या करना है यहाँ पर करंट फाइंड करना है, तो हम यहाँ पर लगाएंगे thevenin theorem. thevenin theorem कहता है जिस, जिस रेजिस्टेंस में हमें क्या करना है करंट या वोल्टेज फाइंड करना है उसे हम लोड रेजिस्टेंस मान के यहाँ से हटाएंगे, और हटाएंगे तो इन दोनों पॉइंट पे हमें क्या करना पड़ेगा वी टी एच ज्ञात करना पड़ेगा। क्या करना पड़ेगा thevenin वोल्टेज पता करना पड़ेगा और thevenin रेजिस्टेंस। ओके, उसके बाद इसके सीरीज में हम ये लोड रेजिस्टेंस हो गया है, इसके सीरीज में लाके इस प्रकार से कनेक्ट कर देंगे V T H R T H load resistance की, इसे रिमूव करके। ओके, तो जब हम इसको रिमूव करते हैं तो हमारी सर्किट कुछ इस प्रकार से हो जाती है। ओके, हमारी सर्किट कुछ इस प्रकार से बन गई है। ये हमारा क्या हो जाएगा, यहाँ पर जो वोल्टेज रहेगा वो वी टी एच रहेगा, और ये ट्वेंटी ओम है, टेन ओम है। ओके, और यहाँ पर जो रेजिस्टेंस आएगा इक्विवेलेंट वो आर टी एच रहेगा। तो अभी हम क्या करेंगे, पहले वी टी एच निकालेंगे। वी टी एच निकालने के लिए सबसे पहले हमें क्या करना पड़ेगा, यहाँ पर इस पॉइंट पर वोल्टेज पता करना पड़ेगा। इस पॉइंट पर वोल्टेज इतना आसानी से नहीं पता होगा क्योंकि यहाँ पर दो सोर्स लगे हुए हैं। ओके, दो सोर्स लगे हुए हैं। सबसे पहले हम ज्ञात करेंगे ये इसमें करंट कितना फ्लो हो रहा है। करंट क्या होगा, हमारा एक ही लूप है, क्या है, एक ही लूप है, तो एक ही लूप में क्या होगा, जो करंट जाएगा वो दोनों रेजिस्टेंस में जाएगा सेम सेम। ओके, तो हम करंट मान लेते हैं क्या जा रहा है, आई जा रहा है। आई जाने से क्या होगा यहाँ पर, तो आई कैसे फाइंड कर सकते हैं, आई हम फाइंड करेंगे टोटल वोल्टेज। तो यहाँ पर दो प्रकार के वोल्टेज हैं। ये करंट क्या होगा, देखिए यहाँ से पॉजिटिव वाले टर्मिनल से निकल रहा है, कहाँ से निकल रहा है, पॉजिटिव वाले टर्मिनल से निकल रहा है, और यहाँ पर कहाँ से निकल रहा है, निगेटिव वाले टर्मिनल से। तो मतलब क्या हुआ, दोनों क्या होंगे, वोल्टेज ऐड नहीं होंगे, दोनों वोल्टेज क्या होंगे, ऐड नहीं होंगे। जब क्या होता है, हमारा करंट निगेटिव से एंटर करे और पॉजिटिव से बाहर निकले तो वोल्टेज सोर्स हमारा पॉजिटिव माना जाता है। के के सी एल के वी एल में आपको बताया गया होगा। ओके, और जब इंटर कहाँ से पॉजिटिव वाले से करके निगेटिव वाले से निकले तो वो निगेटिव वोल्टेज, मतलब उसे वोल्टेज सोर्स को निगेटिव लेते हैं। ओके, तो इस प्रकार से ट्वेंटी माइनस टेन बटे ये हमारा रेजिस्टेंस क्या हो जाएगा, सीरीज में इसे एक ही लूप होने के कारण इसे सीरीज में माना जाएगा, और सीरीज में हमारे कितने हो जाएंगे, थर्टी ओम। कितने हो जाएंगे, थर्टी ओम। अब हमारा क्या हो गया, टेन बटे थर्टी। अब इससे क्या हो जाएगा, हमारा आ जाएगा zero point three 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 ampere. Okay, ये हमारा क्या करंट क्या आ गया, zero point three three ampere. अभी हमें वी टी एच नहीं मिला, हमें मिला क्या, इसमें फ्लो होने वाला करंट आई, आई क्या मिला है zero point three three ampere. Okay, इससे थ्री थ्री बढ़ता जाएगा। जब हमें एक करंट मिल गया है तो हमें कहाँ चाहिए, इस पॉइंट पर वोल्टेज चाहिए। तो इस पॉइंट पर वोल्टेज चाहिए तो हम इतना जो है एक, अब क्या करेंगे, इतना वोल्ट यहाँ पर देखेंगे, यहाँ पर जो वोल्टेज रहेगा वही क्या रहेगा, इस सर्किट में रहेगा इतना, क्योंकि यहाँ पर जो ये पैरेलल है इतना रेजिस्टेंस और ये वोल्टेज लेकर किसके, इसी के वी टी एच के। तो हम इस वी टी एच को ज्ञात करने के लिए हम क्या करेंगे, रुक जाओ, ये सर्किट थोड़ा हम क्लीन बनाते हैं। ये हमारा क्या है, यहाँ पर वोल्टेज हमें ज्ञात करना है वी टी एच। तो हम क्या करेंगे, इस ट्वेंटी ओम के रेजिस्टेंस और ये बीस वोल्ट का जो हमारा सोर्स है, इससे हम क्या करेंगे, फाइंड करेंगे। तो फाइंड करने के लिए यहाँ पर हमारा करंट भी पता चल गया है जीरो पॉइंट थ्री थ्री। तो zero point three three current जो इस रेजिस्टेंस में जा रहा है, हम देखेंगे कितना वोल्टेज ड्रॉप कर रहा है ये करंट जाके। तो हम करंट किससे कैसे इसमें वोल्टेज ड्रॉप पता करेंगे। अगर वोल्टेज ड्रॉप हमें पता हो जाएगा, इस वोल्ट से माइनस कर देंगे वोल्टेज ड्रॉप, तो यहाँ पर जो जो आएगा वो यहाँ पर वोल्टेज रहेगा। ओके, वही रहेगा वी टी एच, जो हमारा यहाँ पर वोल्टेज ड्रॉप आएगा उसको जब हम ट्वेंटी वोल्ट से माइनस कर देंगे, जितना वोल्ट पता होगा वही वी टी एच रहेगा। तो यहाँ पर वोल्टेज ड्रॉप क्या है, वी बराबर क्या होगा, ट्वेंटी गुणे zero point three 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 ohm. Okay, तो ये हमारा क्या हो गया, सिक्स पॉइंट सिक्स सिक्स ऐसे आता चला जाएगा, इतना इतना वोल्टेज आ गया। ओके, इतना वोल्टेज ड्रॉप हो रहा है कहाँ पर, इस ट्वेंटी ओम के रेजिस्टेंस में। इस ट्वेंटी ओम के रेजिस्टेंस में अभी हम वी टी एच ही ज्ञात कर रहे हैं। तो ट्वेंटी ओम के रेजिस्टेंस में कितना वोल्टेज ड्रॉप हो रहा है, इतना। अब ये वोल्टेज ड्रॉप हम इसमें से अगर ट्वेंटी में ट्वेंटी वोल्ट से माइनस कर देंगे तो हमें वी टी एच पता हो जाएगा। क्या पता हो जाएगा, वी टी एच पता हो जाएगा। ट्वेंटी माइनस कितना, सिक्स पॉइंट सिक्स सिक्स, ये माइनस करेंगे तो क्या हो जाएगा, ट्वेंटी से जब इतना जाएगा तो हमारा हो जाएगा फोर थ्री थ्री पॉइंट थर्टीन, क्योंकि जो हमारा इधर बचेगा नाइनटीन, नाइनटीन से सिक्स जाएगा थर्टीन। ओके, ये हमारा क्या हो गया, वी टी एच फाइंड हो गया। वी टी एच कितना आ गया, थर्टीन पॉइंट थ्री थ्री, ये फोर हम हटा भी देंगे, कोई दिक्कत नहीं है। इतना वोल्टेज आ गया, वी टी एच हमें पता हो गया। क्या हुआ कि हम thevenin theorem लगाने से हम वी टी एच फाइंड कर लिए, वी टी एच फाइंड कर लिए। अब आर टी एच फाइंड करेंगे। आर टी एच को फाइंड करने के लिए क्या किया जाता है, इसमें जितने भी वोल्टेज सोर्स होते हैं सबको, वोल्टेज सोर्स को हम उसके इंटरनल रेजिस्टेंस से शॉर्ट सर्किट से रिमूव कर देते हैं इंटरनल रेजिस्टेंस के द्वारा, और जितने करंट सोर्स होते हैं सबको ओपन सर्किट से रिमूव कर देते हैं। तो इसमें करंट सोर्स है ही नहीं, इसमें है डायरेक्ट वोल्टेज सोर्स। तो वोल्टेज सोर्स को हम क्या करेंगे, शॉर्ट सर्किट के द्वारा रिमूव करेंगे। अब इसे हम क्या करते हैं, शॉर्ट सर जब हमने शॉर्ट सर्किट के द्वारा रिमूव किया तो ये हमारा क्या हो गया, इस प्रकार से सर्किट बन गया। ओके, अब ये सर्किट जो हमारा इस प्रकार से बन गया तो हमें इन दोनों पॉइंट पर जब क्या करना है, रेजिस्टेंस फाइंड करना है, तो इन दोनों पॉइंट पर फाइंड करने के लिए देख रहे हैं ये दोनों क्या आ गए, आपस में पैरेलल आ गए। ये दोनों रेजिस्टेंस क्या हुई, आपस में पैरेलल में आ गए। तो इन दोनों को यहाँ पर क्या करेंगे, आर टी एच फाइंड करने के लिए यहाँ पर इन दोनों को पैरेलल कर देंगे। तो आर टी एच हमारा क्या हो जाएगा, R T H equal to हो जाएगा टेन गुणे ट्वेंटी बटे टेन प्लस ट्वेंटी। ये क्या है, पैरेलल में होने के कारण इनको जो हमने सॉल्व किया तो हमारा आ गया टू हंड्रेड बटे थर्टी। ये क्या हो गया, थ्री से हम डिवाइड करेंगे कितना हो जाएगा, सिक्स पॉइंट सिक्स सिक्स ऐसे करके आ जाएगा इतना एम्पियर। ओके, एम्पियर नहीं सॉरी, इतना ओम आ जाएगा। तो हमारा क्या हो गया, आर टी एच कितना आ गया, सिक्स पॉइंट सिक्स सिक्स ऐसे आता जाएगा इतना ओम। ओके, तो हमारा अब क्या हो जाएगा, इसके लिए हम क्या करेंगे, अब thevenin equivalent circuit बनाएंगे, क्योंकि आर टी एच भी पता हो गया, वी टी एच भी पता हो गया।
तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, thevenin equivalent circuit बनाएंगे। Thevenin equivalent circuit में हमारा क्या होगा, एक वोल्टेज सोर्स होगा, सॉरी ये हमारा क्या होगा, एक वोल्टेज सोर्स होगा और इसमें एक series resistance रहेगा, बाकी ये लोड रेजिस्टेंस हो गया जिसमें हमें करंट फाइंड करना था। तो लोड रेजिस्टेंस हमारा था फोर्टी ओम का और ये हमारा क्या आ गया, six point six six ohm आ गया। आर टी एच है जो कि आर टी एच, और हमारा वी टी एच कितना आया था, थर्टीन पॉइंट थ्री थ्री करके। अब हम क्या करेंगे, इसको ज्ञात करेंगे। इसमें करंट करंट ज्ञात करने के लिए वही फार्मूला V बराबर I R वाले से हमारा वोल्टेज कितना है थ्री थर्टीन पॉइंट थ्री और ये कितना हो जाएगा forty six point six six. Divide करेंगे तो आ जाएगा zero point two eight four ampere. Okay, तो हमारा करंट आ गया I zero point two eight four ampere. अब हमारा एक क्या हुआ कि यहाँ पर जो है मतलब क्या हुआ, फ़ायदा हुआ ये इसको हमें thevenin लगाने से। अगर हम क्या करते हैं आर टी एच चेंज भी कर देते हैं, sorry load resistance, load resistance अगर हम चेंज भी कर देते हैं तो हमारा पूरा सर्किट को फिर से सॉल्व नहीं करना होगा। यहाँ पर क्या करना पड़ेगा, सिर्फ लोड रेजिस्टेंस को चेंज करते यहाँ पर जो हमारा forty six point six six आया है रेजिस्टेंस, ये क्या हो जाएगा, यहाँ पर जो लोड रखेंगे वो प्लस ए दोनों सीरीज में होने के कारण जुड़ जाएंगे और जुड़कर यहाँ पर रेजिस्टेंस रखा जाएगा और डिवाइड करेंगे करंट आ जाएगा। ओके, तो इस प्रकार से क्या होगा कि इसमें हम जब एक बार रेजिस्टेंस चेंज भी कर देंगे लोड वाला तो क्या होगा, फिर से हमें पूरा टोटल सॉल्व नहीं करना पड़ेगा। और सुपर पोजीशन थ्योरम में ही प्रॉब्लम थी कि जैसे ही हमारा रेजिस्टेंस क्या होता है चेंज होता है, अगर ये वेरिएबल रेजिस्टेंस हो गया तो यहाँ पर क्या होगा, फिर से उतना ही सॉल्व करना पड़ेगा जितना एक बार एक रेजिस्टेंस के लिए हमने सॉल्व किया था। तो ओके, तो इस प्रकार से ये हमारी प्रॉब्लम होती है इसमें। और यहाँ पर जो हमने क्या किया था, वी टी एच फाइंड किया था। वी टी एच हमने क्या किया था, ये ट्वेंटी वोल्ट से इसमें वोल्टेज ड्रॉप क्या किया था, कैंसिल कर दिया था, तो ये हमारा आ गया था उतना कितना वी टी एच। हम इधर भी क्या कर सकते थे, इस वाले लूप से भी वी टी एच फाइंड कर सकते थे। यहाँ पर क्या था, टेन ओम रेजिस्टेंस, यहाँ पर टेन वोल्टेज का सोर्स। ओके, तो हम क्या कर सकते थे, यहाँ पर वही करंट यहाँ पर भी जाती जो थी हमारी zero point three three current. तो ये हम क्या कर सकते थे, इसमें वोल्टेज ड्रॉप टेन ओम और ये करंट के द्वारा इस रेजिस्टेंस में वोल्टेज ड्रॉप फाइंड करके इसमें ऐड कर देते ना, क्योंकि करंट इधर से जा रही है और ये इसमें पॉजिटिव से निगेटिव एंटर कर रही है, तो दोनों वोल्टेज ड्रॉप क्या होंगे, यहाँ पर होने वाला वोल्टेज ड्रॉप और यहाँ पर होने वाला वोल्टेज ड्रॉप सेम सेम हो जाएगा, पॉजिटिव पॉजिटिव, तो ये क्या हो जाएंगे, यहाँ पर ऐड हो जाएंगे दोनों वोल्टेज ड्रॉप। और यहाँ पर एक वोल्टेज ड्रॉप क्या था, निगेटिव से एंटर किया और पॉजिटिव से निकला, ये वोल्टेज ड्रॉप पॉजिटिव आया लेकिन ये वाला वोल्टेज ड्रॉप निगेटिव हो रहा था। ओके, तो इसलिए क्या हो रहा था, दोनों हमने माइनस कर दिया था। और यहाँ पर क्या हो गया, दोनों का चिन्ह चेंज सेम आएगा, तो इसीलिए क्या करेंगे, इसको ऐड भी कर सकते हैं। तो इसको ऐड करेंगे तो टेन ओम में कितना कितना होता है हमारा voltage drop zero point three three, और ये क्या हो जाएगा मिलकर हमारा थ्री पॉइंट थ्री थ्री आ जाएगा। अब इसे जब थ्री पॉइंट थ्री थ्री में हम टेन जोड़ेंगे, क्योंकि ये वाला यहाँ पर जो वोल्टेज सोर्स है दस वोल्ट का, सॉरी ओम में नहीं है, दस वोल्ट का, उसको जब हम ऐड करेंगे इसमें तो ये आएगा थर्टीन पॉइंट थ्री थ्री, वही सेम सेम आएगा। ओके, थैंक यू दोस्तों। अगर आपको हमारा ये thevenin वोल्टेज thevenin theorem का वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करें। नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं हम आपके साथ नॉर्टन थ्योरम लेकर।